तो चलो प्यारे बच्चों, इस वाले देख, इस वाले क्वेश्चन में हम लोग देखते हैं कि एरिया ऑफ ट्रायंगल कैलकुलेट करते हैं बाय यूजिंग द integration. मतलब integration का एप्लीकेशन हम पढ़ रहे थे और इसमें थर्ड एरिया ऑफ ट्रायंगल, ठीक है ना। मैं सिमेट्रिक आसान बनाने के लिए मैं इस ए ट्रायंगल को आ, यहाँ पे थोड़ा सा ऊपर नहीं रखा हूँ, एक्स एक्सिस के और वाई एक्सिस के इस तरह से बनाया हूँ कि कि ये ये जो है आ, थोड़ा सा कैलकुलेशन हमारा आसान हो। ये एक्स एक्सिस है और अगर आप बात करोगे यहाँ से तो ये जो रीजन है, ये रीजन, ये एरिया ऑफ ट्रायंगल है, इसकी हाइट एच है और ब्रेड्थ यहाँ से बी है। तो हमको पता नहीं है, but we will calculate by using the calculus. तो कैलकुलस का यूज करके हम कैलकुलेशन करेंगे। तो मैं एक डिफरेंशियल एलिमेंट लेता हूँ, आप वर्टिकल भी ले सकते हो एक्स डिस्टेंस पे जाके जिसकी थिकनेस कुछ डी एक्स होगी, और आप हॉरिजेंटल भी ले सकते हो as you like as you wish, ठीक है। और ध्यान रखना ये पूरी हाइट एच है, ठीक है, और ये यहाँ पर ये बी है, ठीक है। तो ये थोड़ा सा जैसे हम पिछले दो क्वेश्चन किए थे उससे थोड़ा सा ये अलग है, ठीक है। तो अब मैं ऐसे छोटे छोटे जो रेड कलर का स्ट्रिप आप देख रहे हैं, ऐसे छोटे छोटे एलिमेंट को जोड़ दूंगा तो ये पूरी एरिया ऑफ द ट्रायंगल आ जाएगी, ठीक है ना। और ये बीच में भी जोड़ूंगा, बीच में जगह इसलिए छोड़ा हूँ कि आपको देखने में आसानी हो, आंखों से दिखाई दे, ठीक है। तो चलो, तो ये पूरी की पूरी ट्रायंगल, ये पूरी की पूरी जो हाइट है ट्रायंगल की वो एच है, और ट्रायंगल का बेस यहाँ से बी है, और वर्टेक्स ये जो है वर्टेक्स यहाँ पे ये जीरो कॉमा जीरो है वो, और यहाँ से मैं एक्स डिस्टेंस पे आ गया, और एक्स डिस्टेंस पे आके एक एलिमेंट्री यहाँ से एक थिकनेस dx का मैंने स्ट्रिप कंसीडर कर लिया, थिकनेस dx का, और इसकी कुछ हाइट होगी, we don't know about height, this is element a y, ठीक है। तो अगर मैं इसको यहाँ से बाहर निकालूंगा, इस एलिमेंट को बाहर निकालूंगा, तो this element will look like something like this, कि इसकी जो हाइट है वो y है और इसकी थिकनेस अपना dx है। तो इस छोटू का जो स्मॉल एरिया तुम्हें दिखेगा, स्मॉल एरिया डिफरेंशियल एलिमेंट का स्मॉल एरिया, वो स्मॉल एरिया तुम्हें dA हो जाएगा और वो आ जाएगा y dx। लेकिन ये प्रॉब्लम मैं पहले बताया औरों से थोड़ा सा अलग है। जैसे जैसे आप इस एलिमेंट को आगे बढ़ाओगे, ऐड करोगे, वैसे वैसे दो वेरिएबल है इसमें, टू वेरिएबल्स हैं, एक y भी वेरिएबल है, यहाँ पे y भी वेरी करेगा, y की वैल्यू भी इंक्रीज होगा, और यहाँ जो x है वो भी चेंज होगा, मतलब वो भी इंक्रीज करेगा, आगे बढ़ेगा। तो तो ऐसे सिचुएशन में क्या होता है, या तो मैथमेटिकल इक्वेशन दिया होता है, या मैं कुछ मैथमेटिकल कैलकुलेशन लगा के y को x के टर्म में लिख दूंगा, y को y इन x टर्म, ठीक ना, क्योंकि x में integration हो रहा है तो मैं y को x के टर्म में लिख दूंगा, क्योंकि कुछ ना कुछ मैथमेटिकल रिलेशन एग्जिस्ट करेगा, नहीं तो हमें डबल integration का यूज करना पड़ जाएगा, जो कि हम नहीं पढ़े हैं। समझ में आया?
तो चलो, तो यहाँ से ट्रायंगल की कुछ प्रॉपर्टी, कुछ मैथमेटिकल इक्वेशन लगा के और मैं यहाँ पे y को x के टर्म में लिख दूंगा तो अपना प्रॉब्लम जो है वो हो जाएगा, ठीक है ना। पहले मैं अपना पेन बदल देता हूँ, थोड़ा सा तुम्हें कलर का फील आ जाए, ठीक है ना। तो बहुत सारे बच्चों को पिंक कलर अच्छा लगता है, तो चलो पिंक ही ले लेते हैं। तो देखो यहाँ पर अब जो है ये ए एक्स डिस्टेंस है, तो y, ये यहाँ पे ट्रायंगल की मैं प्रॉपर्टी यूज करूँगा और I hope कि आपको आता होगा ट्रायंगल की प्रॉपर्टी। अगर कोई ट्रायंगल ऐसे है, देखो यहाँ पे ट्रायंगल की प्रॉपर्टी आपको आता होगा, नाइन टेंथ पढ़े होंगे। ये पूरी की पूरी लेंथ अपना एल वन है और ये अपना आ, समझ रहे हो, ये जो छोटू लेंथ है ऊपर से वर्टेक्स से ये एल टू है और ये बी वन है और ये बी टू है। तो जो ट्रायंगल की प्रॉपर्टी है बड़ा वाला एल वन, बड़ा वाला this side divided by this L one upon B one must be equal to L one upon B one must be equal to छोटू वाली height L two upon this is Chhotu B to, ठीक है ना। I hope कि ये प्रॉपर्टी आप सिमिलरिटी वाला पढ़े होगे। तो यहाँ से मैं लिख सकता हूँ, इस इक्वेशन में मैं लिख सकता हूँ, तो बड़ी वाली हाइट that is ये बी, बड़ी वाली बी डिवाइडेड बाई यहाँ से एक्स, ठीक है, फिर मैं बड़ी वाली हाइट एच और डिवाइडेड बाई वर्टिकल वाई। तो यहाँ से जो वाई की वैल्यू आ जाएगी वो आ जाएगी h by b that is x. तो वाई जो है एक्स के टर्म में अपना आ, यूज हो गया। अब इसको मैं इक्वेशन जो फर्स्ट अपना बनाए थे स्मॉल एरिया उसमें रख देंगे, तो यहाँ से जो स्मॉल एरिया डी ए है वाई डी एक्स और वाई डी एक्स की वैल्यू यहाँ से वाई की value h by b, h by b और यहाँ से एक्स डी एक्स, ठीक है। अब टोटल एरिया हमें चाहिए, तो हमें तो टोटल एरिया चाहिए, समझ रहे हो। तो टोटल एरिया यहाँ से एरिया ए जो आ जाएगा integration of D A, ठीक है ना। अब ये मैं integration देखूंगा तो यहाँ से आ, यहाँ से एच बाई बी की वैल्यू और यहाँ से एक्स डी एक्स, तो एक्स की वैल्यू यहाँ से कहाँ से इंटीग्रेट होगी, तो इस पॉइंट पे लिमिट देखो, यहाँ पे एक्स की वैल्यू ज़ीरो थी और यहाँ तक एक्स की वैल्यू जाएगी जो कि बी के बराबर होगी, ठीक है। तो ज़ीरो से बी तक एलिमेंट जाएगा तो एरिया ऑफ ट्रायंगल मिल जाएगा। तो यहाँ से तुम देखोगे x is equal to zero और यहाँ से x is equal to b तक लिमिट जाएगी, तो यहाँ से h by B common बाहर आ गया और integration dx बचा और ये ज़ीरो से b तक this is the total area ये। अब ये कुछ नहीं, इसी को सॉल्व हम कर लेते हैं। तो यहाँ से h by B आ गया और यहाँ से एक्स स्क्वायर बाई टू इसका integration हो गया और यहाँ से ज़ीरो से b, तो यहाँ से h by B ये सॉल्व हो गया और यहाँ से वन बाई टू कॉमन आ गया बाहर और b की लिमिट रखेंगे तो बी स्क्वायर माइनस यहाँ से ज़ीरो स्क्वायर। तो कुल मिला के अगर आप यहाँ से देखोगे तो वन बाई टू यहाँ से h by B और यहाँ से बी का स्क्वायर, ठीक है ना। तो एक बी ने ए बी को कट दिया तो one by two H B, मतलब वन बाई टू और यहाँ से base multiplied by height, this is the area of the triangle by using the calculus, ठीक है ना। तो यही हमें प्रूव करना था कैलकुलस का यूज करके। ये सब प्रॉपर्टी बहुत स्ट्रांग होगा तब जाके तुम फिजिक्स में अच्छा स्कोर कर पाओगे जेई लेवल में अगर बात करते हो तो। ये सब तुम्हें कैलकुलस का एप्लीकेशन अच्छे से आना चाहिए। Thank you.